Hello everyone, welcome back to my channel parenting and education. आज का वीडियो उन स्टूडेंट के लिए है जो Non KV students है, मीन्स जो केवी में नहीं पढ़ते हैं और जिनको class 11 के लिए Kendriya Vidyalaya में एडमिशन लेनी है। क्योंकि बहुत से स्टूडेंट का मुझे मैसेज आया है, कमेंट्स आए हैं कि मैडम हम Non KV students हैं तो हमें केवी के लिए कैसे apply करें, क्या प्रोसीजर है और कैसे पता करें कि कौन से केवी में कितने वैकेंसीज है। सो, आज की वीडियो में हम इस टॉपिक पर डिटेल में बात करेंगे। उससे पहले मेरी एक छोटी सी रिक्वेस्ट है कि अगर अभी तक आपने चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन को हिट कीजिए, क्योंकि हमारे चैनल पर बहुत से जो educational video, बहुत से स्कूल डिटेल्स, इंडिया के जो टॉप स्कूल है इनके बारे में जानकारी मिलती है। चलो तो वीडियो शुरू करते हैं। अगर आप Non KV students हो और अगर आपको Kendriya Vidyalaya में apply करना है तो class 11 के लिए क्या प्रोसीजर है इसके बारे में आज हम डिटेल में बात करेंगे। सबसे पहले तो आपको ये चेक करना है कि आप जहाँ में भी रहते हो, मीन्स इंडिया की जिस सिटी में भी आप रहते हो, तो उस सिटी से सबसे पास वाला Kendriya Vidyalaya कौन सा है। सबसे पहले तो आपको उस Kendriya Vidyalaya में जाना है, आपको डायरेक्टली इंक्वायरी करनी है कि class 11 के लिए कोई सीट वैकेंट है क्या, क्योंकि जनरली Kendriya Vidyalaya की क्या प्रोसीजर है, जब C B S E, S S C का जो रिजल्ट लगता है C B S E board का, उसके ठीक 7 दिन बाद इनकी नोटिफिकेशन जारी होती है और पहले वो केवी स्टूडेंट को प्रीफर करते हैं, पहले केवी की सीट वो रिजर्व करते हैं, अगर कोई सीट बची है तो ही वो Non KV वालों के लिए ओपन कर रख देते हैं। या फिर आप ऑनलाइन भी चेक कर सकते हो, उनकी ऑफिशियल वेबसाइट है, वेबसाइट के लिंक मैं डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे दूंगी। और कैसे चेक करना है कि कौन से Kendriya Vidyalaya में कितनी सीट है, इस पर मैंने ऑलरेडी वीडियो बनाया है, वीडियो के लिंक मैं डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे दूंगी या ऊपर आप आई बटन में जाके भी देख सकते हो। ऑनलाइन मेथड में उनका एक फॉर्म होता है, उस फॉर्म को अच्छे से फिलअप करना है। उसके बाद जो डॉक्यूमेंट्स लगते हैं class 11 के लिए, इस पर भी मैंने एक वीडियो बनाया है, आप प्लीज़ वो सारे वीडियो ज़रूर देखिए। वो डॉक्यूमेंट को आपको स्कैन करना है और स्कैन करके उनकी ऑफिशियल जो वेबसाइट है उसमें मेल कर देना है। और एडमिशन फॉर्म भरने के बाद 10 या 15 दिन में उनकी वेबसाइट पर अनाउंसमेंट हो जाती है कि आपका नंबर लगा है कि नहीं। और अगर आपको ऑफलाइन फॉर्म भरना है तो सबसे पहले तो आपको Kendriya Vidyalaya में जाना होगा, वहाँ पे इंक्वायरी करनी होगी कि यहाँ Non KV students के लिए कोई सीट रिक्वायर्ड है कि नहीं, वैकेंसी है कि नहीं। और अगर सीट वैकेंट है तो ही आपको ऑनलाइन फॉर्म लेना है, फॉर्म के साथ सारे डॉक्यूमेंट अटैच करने हैं और वहीं पर आपको सबमिट कर देने हैं। और उनके 15 दिन बाद आपको फिर से केवी में जाना है, इंक्वायरी करना है कि रिजल्ट आया कि नहीं, या फिर ऑफिशियल वेबसाइट में वो अनाउंस कर देते हैं। इस प्रकार Non KV students Kendriya Vidyalaya में apply कर सकते हैं। इसके अलावा भी अगर आपको कोई डाउट्स है या फिर कोई क्वेश्चन पूछना है तो आप मुझे कमेंट में लिखिए, मैं आप, आपके सारे सवालों का जवाब देने की कोशिश करूंगी। उम्मीद करती हूँ कि आज का मेरा वीडियो इन्फॉर्मेटिव अच्छा लगा है। अच्छा लगा है तो प्लीज़ वीडियो को लाइक करके जितना हो सके अपने फ्रेंड्स और फैमिली में से ज़रूर शेयर कीजिए। फिर मिलते हैं एक नए इंटरेस्टिंग वीडियो के साथ। Bye, take care.